भार जोड़ो यात्रा बेशक कॉंग्रस के लिए एक जीत है लेकिन इस यात्रा में सबसे ज्यादा जिस चीज की चर्चा हुई वो थी राहूल गांधी की हाफ टीशट और कडाकी के ठंड में उनका यू ही खूमते रहना इसके लिए कभी विपक्ष पूछता कि राहूल कौन सी दवा लेते हैं तो कोई पूछता वो क्या पीते हैं बीदे दिनों हर्याणा के नेताओं के साथ एक बातशीत के दोरान भी किसी ने राहूल गांधी से पूछा कि आप आखिरकार ग्लास में पीते क्या हैं वो कोई खास शेक होता है या कुछ और इस पर राहूल ने जवाब दिया कि उसमें जादा मातरा में दूद और हल्की सी कॉफी होती है दरसल कॉंग्रस के एक नेता ने पार्टी के पूरवध्यक्ष नों बताया कि अर्याड़ा के लगबग हर गाउं में लोग उनकी टीशर्ट के बारे में बात कर रही है और पूछ रहे हैं कि क्या ओने ठंड नहीं लग रही है उन्होंने ये भी पूछा कि वो ठंड से बचनी के लिए क्या खाते हैं इस सवाल के जवाब में गांधी ने कहा मुझे एक वीडियो शूट करना होगा ये वो कॉफी है जो मैं पीता हूँ जिसमें बहुत सारा दूद होता है और बहुत कम कॉफी होती है बताते इस वक सोशल मीडिया पर राहूल गांधी की खाते हुए एक फोटो वाइरल हो रही है जिसको एडिट करके एक और फोटो शेर की गई जिसमें दूद के गलास को शराब के गलास में दिखा दिया गया वह इस फोटो पर काफी बवाल भे हुआ इसी बीच ये वीडियो काफी चचाओ में आ गया है जिसमें खुद राहूल गांधी ने बताया कि वह आखिरकार गलास में सुब रोज क्या पीते हैं बताते इसी मीटिंग में भुपेंदर, सिंग, हुडा और राहूल गांधी की बीच कैसी बाचीत हुई थी जिसमें सभी लोग हसने लगे थे हसी मजाग के माहूल में भुपेंदर ने राहूल गांधी से कहा कि राजीव जी हमें दो बज़े के पहले नहीं सोने देते थे और आप पाच बज़े के बाद नहीं सोने देते हैं इस दौरान वहां मौजूद लोग खुब हसे राउल गांधी ने भी बताया कि कैसे उनमे इतनी फूर्ती है हर्याड़ा के पार्टी मामलों के प्रभारी शक्ति सिंग गोहिल ने भी गांधी के साथ एक इंसिडेंट शेर किया और उन्हें बताया कि वो सड़क किनारे एक धाबे पर चाई पीनी के लिए रुके लेकिन धाबे के मालिक ने उनसे पैसे नहीं ले धाबा मालिक ने उनसे कहा कि क्यूकि वो आदमी वास्तव में कड़ी महनत कर रहा है और तो उम उसके साथ चल रहे हो तो मुझे तुमसे पैसे नहीं लेने चाहिए पया रयाना की कॉंग्रिस की पूर्व ध्याक्ष कुमारीशालजा ने भी यत्रा के दौरान लोगों से अपने अनुभवव और बाचीत को शेर किया शालजा ने कहा कि उन्हें कुछ सिक लोगों से बाचीत की जिनोंने राहुल गांधी से मिलने की कोशिक के थी लेकिन उनसे बाचीत नहीं हो पाई थी लेकिन बाद में जब राहूल गांधी ने उनसे मुलाकात की तो उन लोगों ने राहूल को सचाक खालसा बताया बतादे फिलार राहूल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा अपने आखरी पड़ाओ पर है ये 19 जन्वरी को जमु कश्मीर में पहुचेगी और वही इसका समापन कारिक्रम होगा अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें तकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए योस 24